इस वीडियो टुटोरियल में हम गुड्स रिसीट नोट की स्क्रीन में सेशन्स की मदद से आइटम्स को लोड करके उनका स्टॉक एंटर करना सिखेंगे सबसे पहले परचेज में जाकर जी आरेन स्क्रीन को ओपन करें यहां पर सप्लायर सेलेक्ट करने के बाद न्यू सेशन के बटन पर क्लिक करें अब यहां पर प्रॉड़क्ट कोड के सामने?" की मदद से प्रॉड़क्ट हेल्प विंडो ओपन करके भी आइटम्स को इस स्क्रीन के grid में लोड कर सकते हैं और text file को लोड करके भी जिसमें आपने इस format में product का code और quantity mention की होगी Loader text file को लोड करने के लिए Load data from file के button पर click करें और मतलूबा file को select करके open का button प्रेस करें Text loader file grid में लोड हो जाएगी इसके बाद आप save के button से session को save कर ले इसके बाद merge all sessions के button पर click करें आपको आपका मतलूबा save किया हुआ session नजर आ जाएगा आप multiple product loader files को load करके multiple sessions भी save कर सकते हैं वो सब sessions आपको यहाँ पर merge session के tab पर लिस्टेट नजर आएगे Session के सामने check box को check करें और merge के button पर click करें Session main grn grid में load हो जाएगा और फिर यहाँ पर नीचे save का बटन क्लिक करने से Stock Candler software में save हो जाएगा इस video tutorial में हमने goods receipt note की screen में sessions की मदद से items को load करके उनका stock enter करना सीखा Candler Retail Management Software की video tutorials लेखने का शुक्रिया